कैसे हैं मेरे प्यारे विद्यार्थियों, मैं हूं अभिनव तुषांशु पांडे और Abhipsa की पूरी टीम की तरफ से आपका एक बार फिर से स्वागत है। हम कर रहे हैं परीक्षाओं की तैयारी और इन परीक्षाओं की तैयारी में कक्षा 12वीं और कक्षा 10वीं दोनों बोर्ड की सभी विषयों की कक्षाएं आपको Abhipsa के प्लेटफॉर्म पर मिल जाती हैं। आज हम किस विषय पर चर्चा करने वाले हैं भाई? आज हम चर्चा करने वाले हैं अर्धचालक इलेक्ट्रॉनिक पदार्थ, युक्तियां एवं सरल परिपथ। ये जो चैप्टर है यहाँ पर आपको कुल मिला के 7 अंक मिलने वाले हैं। अब ये 7 अंक का डिस्ट्रीब्यूशन कैसे होगा भाई? तो ये 7 अंक आपको ऐसे मिलेंगे कि यहाँ पर एक प्रश्न आपसे 1 अंक का पूछा जाएगा और 2 प्रश्न आपसे 3 अंक के पूछे जाएंगे। टोटल आपको 7 अंक मिलते हैं। इन 7 अंकों के लिए आज ही हमारी कक्षा क्या है, PYQ, और इस PYQ में जो है हम पूर्व प्रश्न पत्रों के ऊपर चर्चा करने वाले हैं। तो आप सभी जो है बिल्कुल जो है एकाग्र होकर अपना जो है कंसंट्रेशन यहाँ पर लगाकर बैठ जाइए और हमारी चर्चा चलती रहेगी। तो चलिए आइए बात करते हैं सबसे पहले प्रश्न की। और सबसे पहले प्रश्न के पहले जो है हम थोड़ा सा बैकग्राउंड जान लेंगे। हम जो है ये जानने का प्रयास करेंगे कि ये अर्धचालक युक्तियाँ होती क्या हैं। यहाँ आप जो है ये जो है आवर्त सारणी देख रहे हैं और यहाँ पर आप देखेंगे कि ये जो बोरॉन का जो है पूरा परिवार है, इनकी जो संयोजकता है वह 3 होती है। यहाँ पर कार्बन का जो पूरा परिवार है इनकी संयोजकता 4 होती है और नाइट्रोजन के इसके पूरे परिवार की संयोजकता 5 होती है। अब इन संयोजकता का मतलब क्या है और इससे हमें क्या लेना देना है, इस बारे में चर्चा करते हैं। देखिए, जैसे हम कार्बन की बात करेंगे तो कार्बन के पास में जो है कुल मिला के 6 प्रोटॉन यानी कि 6 इलेक्ट्रॉन होते हैं और यहाँ पर जो है इनका जो वितरण होता है वो इस तरीके से होता है, चाहे आप बोरबरी मॉडल माने चाहे आफबाउ माने। यहाँ पर जो है आप क्या देखेंगे कि नाभिक के पास में सारे के सारे प्रोटॉन होंगे, पहली कक्षा में 2 इलेक्ट्रॉन होंगे और दूसरी कक्षा में 4 इलेक्ट्रॉन आपको दिखाई दे रहे होंगे। अब इन 4 इलेक्ट्रॉनों के बावजूद जो है प्रत्येक परमाणु का ये उद्देश्य होता है कि उनके अष्टक की पूर्ति हो जाए, मतलब यहाँ पर जो है 4 और इलेक्ट्रॉनों के आने की जगह है। ऐसी स्थिति में कार्बन क्या करेगा कि वह सहसंयोजक बंध बनाएगा। कार्बन जो है एक ऐसा पदार्थ है जो विश्व में सबसे ज़्यादा प्रकार से अपने जो है रासायनिक अभिक्रियाएं करता है। तो कार्बन जो है वह सहसंयोजक बंध इस प्रकार से बनाएगा कि उसके पास में जो है चार इलेक्ट्रॉन कहीं बाहर से आ जाएं। यही कहानी आपको कार्बन के परिवार में हर किसी सदस्य के साथ में मिलेंगी कि हर एक सदस्य जो है किसी चार और इलेक्ट्रॉनों के इंतजाम में सहसंयोजी बंध बनाता है। अब आप इस कार्बन के बारे में सोचें तो इस कार्बन के पास में अपने चार इलेक्ट्रॉन हैं जो कि इसके पास में पहले से थे, और इसके साथ साथ बगल वाले कार्बन के इलेक्ट्रॉन के साथ में जो है सहसंयोजी बंध बनाने के कारण इसके पास में चार और इलेक्ट्रॉन आ जाते हैं। ठीक है, तो इस प्रकार से इसका अष्टक पूरा हो जाता है और यह रासायनिक रूप से संतृप्त अवस्था में पहुंच जाता है। लेकिन अब यहाँ पर देखेंगे कि कार्बन के साथ साथ सिलिकॉन, जर्मेनियम और ये सारे के सारे जो तत्व हैं ये सभी जो है एक ही भांति का व्यवहार करेंगे, इसीलिए इन्होंने इन्हें जो है एक ही परिवार में रखा गया है। अब जब आप बोरॉन की बात करेंगे तो बोरॉन के साथ में कहानी ये है, बोरॉन के साथ में कहानी ये है कि इसकी पहली कक्षा में दो और दूसरी कक्षा में सिर्फ तीन इलेक्ट्रॉन होते हैं। ऐसी स्थिति में क्या होगा कि यदि जो है यदि जो है हम लोग यहाँ पर किसी बोरॉन को रख दें, यहाँ पर किसी बोरॉन को रख दें तो बोरॉन के साथ में जो है तकलीफ ये हो जाएगी, बोरॉन के साथ में तकलीफ ये हो जाएगी कि बोरॉन जो है अगर बहुत ही कम मात्रा में इन कार्बन परमाणुओं के बीच में आ जाए तो बोरॉन के पास में देने के लिए सिर्फ तीन इलेक्ट्रॉन है, तो वह किन्हीं तीन कार्बन को ही संतृप्त कर पाएगा। जबकि यहाँ पर जो है इलेक्ट्रॉनों की कमी दिखाई देगी और जहाँ पर भी इलेक्ट्रॉन की कमी हो वहाँ पर को हम क्या बोल देते हैं, होल बोल देते हैं। इस प्रकार से यदि कार्बन की फैमिली में हम ले लेते हैं सिलिकॉन और बोरॉन की फैमिली में हम ले लेते हैं एल्यूमिनियम, ठीक है, तो अब जो है हम क्या देखते हैं कि यदि सिलिकॉन में एल्यूमिनियम की अत्यंत अल्प मात्रा में अशुद्धि मिला दिया जाए तो यह इस प्रकार का जो है पदार्थ बनाएगी जहां पर कहीं कहीं पर जहां जहां पर एल्यूमिनियम दिखाई दे रहा है वहां वहां पर जो है इलेक्ट्रॉनों की कमी होगी या फिर एक होल दिखाई देगा। इसे हम क्या कहते हैं, इसे हम होल कहते हैं। इसी प्रकार से नाइट्रोजन के परिवार की बात की जाए तो नाइट्रोजन के पास में जो है कुल मिला के कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, सात इलेक्ट्रॉन होते हैं। अब यहाँ पर जो है नाइट्रोजन की कहानी कुछ उल्टी हो जाएगी। यहाँ पर नाइट्रोजन के पास में पहली कक्षा में चार दो और उसके बाहर वाली कक्षा में कुल मिला के पांच इलेक्ट्रॉन हैं। यहाँ पर जो है यदि हम जो है ऐसा प्रयास करें कि सिलिकॉन से बने हुए, सिलिकॉन से बने हुए यानी सिलिकॉन की अधिकता वाले किसी पदार्थ में यदि हम बीच में जो है कहीं पर नाइट्रोजन डाल देते हैं तो ऐसी स्थिति में क्या होगा आप देखने का प्रयास करें। जब जो है सिलिकॉन की अधिकता वाले किसी पदार्थ में हम नाइट्रोजन की अशुद्धि मिला दें तो इस नाइट्रोजन के पास में इन सिलिकॉन की आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए जो है चार इलेक्ट्रॉन तो हैं ही, लेकिन क्योंकि इसकी बाह्य कक्षा में पाँच इलेक्ट्रॉन होते हैं इसलिए यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन की अधिकता रहेगी। अब इस बात को समझ लेने के बाद में आप जो है दोबारा इसे सोचने का प्रयास करें। जब हम प्योर कार्बन की बात कर रहे थे तो इसके चारों के चारों और जो है हमें कार्बन ही नज़र आ रहा था और यह एक संतृप्तता की अवस्था में था। अब क्या होता है कि जब आप बाहर से किसी ऊर्जा का इसमें जो है बाहर से कोई ऊर्जा देते हैं, जैसे कि ऊष्मा, जैसे कि ऊष्मा या फिर विद्युत ऊर्जा देते हैं, तो ऐसी स्थिति में क्या होता है कि इन अतिरिक्त ऊर्जा के प्रभाव में यह सहसंयोजक बंध टूटने लगते हैं और ऐसे टूट जाने की दिशा में इनमें जो है चालन संभव हो जाता है। तो इस प्रकार से कार्बन जो है, जो मूल रूप से कैसा पदार्थ है, यह कुचालक पदार्थ है, उसके बावजूद जो है यहाँ पर ऊष्मा या विद्युत ऊर्जा की अधिकता होने पर सहसंयोजक बंध टूट जाने के कारण जो है चालन का मतलब चालन देखने के लिए मिलता है या विद्युत धारा का प्रवाह होने लगता है। क्योंकि यह बहुत कम है इसलिए यहाँ पर जो है मतलब यहाँ पर जो है बहुत कम ऐसे जो है सहसंयोजक बंध टूटते हैं, इस कारण ऊर्जा का प्रवाह या विद्युत धारा का प्रवाह भी बहुत ही कम होता है। लेकिन अब आप देखेंगे कि किसी भी जैसे इस स्थान पर, किसी भी स्थान पर, जैसे कि मान लीजिए इस स्थान से एक इलेक्ट्रॉन सहसंयोजक बंध तोड़कर निकल जाएगा, तो जहां वह इलेक्ट्रॉन जाएगा वहां इलेक्ट्रॉन की अधिकता, इसलिए यहाँ पर इलेक्ट्रॉन जो है वह चालक या आ, ये जो है विद्युत धारा वाहक के रूप में जो है कार्य करेगा। लेकिन जैसे यहाँ पर ही जैसे ही यहाँ पर से इलेक्ट्रॉन हटता है तो यहाँ पर एक होल क्रिएट हो जाएगा, होल बन जाएगा और यह होल विपरीत दिशा में विद्युत धारा का प्रवाह करने में सक्षम होगा। तो इस प्रकार से हम क्या देखते हैं कि किसी भी शुद्ध सेमीकंडक्टर में यानी शुद्ध अर्धचालक पदार्थ में कार्बन फैमिली के जो है परमाणु पाए जाते हैं, यानी कि कार्बन, सिलिकॉन, जर्मेनियम, ये सब जो है एक ही फैमिली के सारे के सारे पदार्थ जो है पाए जाते हैं शुद्ध रूप से, और इनमें जो है इलेक्ट्रॉनों और होलों की संख्या बराबर होती है। जबकि जैसे ही इनमें बोरॉन फैमिली की अशुद्धि या नाइट्रोजन फैमिली की अशुद्धि मिला दी जाती है, ऐसी स्थिति में यहाँ पर जो है एक संतुलन बिगड़ जाता है, या तो होलों की संख्या अधिक हो जाती है या फिर इलेक्ट्रॉनों की संख्या अधिक हो जाती है, और इन्हें हम जो है अशुद्ध अर्धचालक पदार्थ यानी कि इंट्रिंसिक या एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर डिवाइसेस कहते हैं। ऐसी स्थिति में अब जो है हम थोड़ा और आगे बढ़ते हैं। हमारा प्रश्न है कि जब शुद्ध जर्मेनियम में बोरॉन की अशुद्धि मिलाई जाती है तो किस प्रकार का अर्धचालक प्राप्त होता है। शुद्ध जर्मेनियम कहाँ से मिला है भैया? शुद्ध जर्मेनियम कार्बन के परिवार का है और यह शुद्ध सेमीकंडक्टर या शुद्ध अर्धचालक पदार्थ बनाता है। लेकिन बोरॉन की फैमिली के पास में जैसे ही जो है इसकी अशुद्धि मिला दी जाती है तो इसके पास में होलों की संख्या बढ़ जाती है, जबकि इलेक्ट्रॉनों की संख्या अपरिवर्तित रहती है। इस प्रकार से होल बढ़ने के कारण पी टाइप का जो है अर्धचालक हमें प्राप्त होगा। प्रश्न कब का है? 2020 का, 2022 का, ठीक है। त्रिसंयोजी, भाई हम लोगों ने अभी अभी क्या देखा? हम लोगों ने देखा कि बोरॉन फैमिली के सारे के सारे जो मेंबर हैं वह त्रिसंयोजी होते हैं, ठीक है। अब जो है आगे का प्रश्न हमारे पास में क्या है, जब शुद्ध जर्मेनियम में एल्यूमिनियम की अशुद्धि मिला दी जाए, एल्यूमिनियम किस परिवार का है? एल्यूमिनियम भी बोरॉन परिवार का है। बैगन, बैगन, आलू, गोभी, इन थैला। अब इस तरीके से इनमें से कोई सी भी अशुद्धि मिलाई जाए वो त्रिसंयोजी अशुद्धि होगी, और त्रिसंयोजी अशुद्धि मिलाने से हमेशा पी टाइप का सेमीकंडक्टर मिलता है। 2020 का ये प्रश्न है। आगे बढ़ेंगे, जब शुद्ध जर्मेनियम में एंटीमनी की अशुद्धि मिलाई जाती है तो किस प्रकार का आ, आ, किस प्रकार का अर्धचालक प्राप्त होता है। अब ये एंटीमनी कहाँ है, हम यहाँ पर देखेंगे तो हमको जो है यहाँ देखिए एंटीमनी जो है वो नाइट्रोजन फैमिली का है। नाना पाटेकर, ऐश्वर्या सब बिंदास, और यहाँ पर एंटीमनी दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पर जो है एंटीमनी किस प्रकार का पदार्थ है? एंटीमनी जो है नाइट्रोजन फैमिली का है। नाना पाटेकर, ऐश्वर्या सब और बिंदास। और यहाँ पर जो है इस प्रकार की अशुद्धि मिलाने से हमें क्या मिलेगा? इलेक्ट्रॉनों की अधिकता के कारण एन टाइप का सेमीकंडक्टर यानी कि एन टाइप का अर्धचालक मिलेगा। 2020 का यह प्रश्न है। आगे बढ़ेंगे और अब हम थोड़ी सी बात कर लेते हैं चालन बैंड की। देखिए तीन प्रकार के पदार्थ हम जो है मुख्य रूप से हमारे आसपास पाए जाते हैं। उन पदार्थों का नाम है, पहला है कि या तो पदार्थ चालक होगा, या तो अर्धचालक होगा, या तो कुचालक होगा। अब ऐसी स्थिति में जो है किसे क्या समझा जाए, चलिए आइए बात करते हैं। यहाँ पर जो है आ, किसी भी पदार्थ के पास में जो है उसके परमाणु के आसपास घूमने वाले इलेक्ट्रॉन दो प्रकार की प्रवृत्ति के होते हैं। ऐसे सारे के सारे इलेक्ट्रॉन जो अपने नाभिक से बहुत ही बहुत ही गहराई से जुड़े हुए होते हैं या बाह्य ऊर्जा देने पर भी ये इलेक्ट्रॉन जो है अपने नाभिक को छोड़कर नहीं जा सकते, इन्हें हम जो है बद्ध इलेक्ट्रॉन कहते हैं। क्या कहते हैं? बद्ध इलेक्ट्रॉन कहते हैं। इसके अलावा जो है एक, एक प्रकार के और इलेक्ट्रॉन होते हैं जो थोड़ी सी ऊर्जा देने पर आसानी से बाहर परमाणु के बाहर निकल सकते हैं और इन्हें हम मुक्त इलेक्ट्रॉन कहते हैं। ये बातें हम लोगों ने पहले भी की हैं। अब ये मुक्त इलेक्ट्रॉन जो है होते हैं तो अब इसके हिसाब से जो है हमारे पास में बैंड है। पहला है संयोजकता बैंड, और संयोजकता बैंड ऐसा बैंड है जहां पर सारे के सारे बद्ध इलेक्ट्रॉन ही पाए जाते हैं। उसके बाद में चालन बैंड होता है, और चालन बैंड में सारे के सारे मुक्त इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं जो कि विद्युत चालन में सहयोग करते हैं। और इन दोनों के बीच में एक वर्जित अंतराल होता, वर्जित अंतराल होता है, और यह वर्जित अंतराल जो है कम से कम उस न्यूनतम ऊर्जा के स्तर को दर्शाता है जिसे देने पर संयोजक बैंड के इलेक्ट्रॉन चालक बैंड में जाएंगे। अब हम जो है जब चालन मतलब चालक पदार्थों की यानी कि मेटल्स की, धातुओं की बात करते हैं तो यह कुछ इस प्रकार से होता है कि इसमें संयोजक बैंड और चालक बैंड इनके बीच में जो है कोई भी दूरी नहीं होती, बल्कि यह एक दूसरे से बिल्कुल जुड़े हुए होते हैं और ऐसी स्थिति में यह बहुत अच्छे विद्युत धारा के चालक होते हैं या वाहक होते हैं। इसके विपरीत जब हम ऐसे पदार्थों को देखते हैं जो कुचालक हैं तो इन्हें बहुत ही ज़्यादा ऊर्जा की आवश्यकता होती है इनके सहसंयोजक बैंड या संयोजक बैंड से इलेक्ट्रॉनों को निकालकर चालक बैंड में लाने के लिए, और ये ऊर्जा की जो है हम लगभग पूर्ति नहीं कर पाते, तो ये जो है पदार्थ जो है कैसे होते हैं, कुचालक प्रवृत्ति के होते हैं। इसके बाद में हम देखेंगे अर्धचालक पदार्थों में ये जो ऊर्जा का जो आवश्यकता होती है वह बहुत ही कम होती है, तो बड़ी ही आसानी से जो है संयोजक बैंड में चल रहे इलेक्ट्रॉन बड़ी ही आसानी से चालन बैंड में चले जाते हैं और वहां पर जाकर विद्युत धारा के प्रवाह में सहयोग करने लगते हैं। और ये जो छोटी सी ऊर्जा है, यह जो छोटी सी ऊर्जा है, ये ऊर्जा इतनी भी हो सकती है कि सिर्फ आप जो है तापमान में वृद्धि करें और जो है यहाँ पर चालन प्रारंभ हो जाए। तो हम लोगों ने देखा कि तापमान का प्रभाव चालकों के ऊपर क्या पड़ता है। जब जब हम तापमान बढ़ाते हैं तो इनमें प्रतिरोध बढ़ने लगता है और उसका कारण क्या है कि आवेशों के बीच में आपसी टक्कर होने लगती है। जबकि अर्धचालक युक्तियां ऐसे पदार्थ हैं जिसमें तापमान बढ़ाने पर ये जो आ, वर्जित अंतराल है, ये जो ऊर्जा का स्तर है, इसको पार करने में सहायता मिलती है और इसलिए इनका प्रतिरोध कम होने लगता है। तो हम लोगों ने बहुत कुछ चीज़ें सीखी। हम आगे देखते हैं कि चालन बैंड और वर्जित वर्जिन अंतराल में जो है यहाँ पर ये वर्जिन अंतराल, वर्जित अंतराल की कमी है और ये जो है किसको प्रदर्शित करता है, यह एक धातु या सुचालक को प्रदर्शित कर रहा है, यह एक कुचालक को प्रदर्शित कर रहा है जहाँ पर जो है ऊर्जा का ऊर्जा की आवश्यकता बहुत ज़्यादा है। और इसके साथ साथ हम यहाँ पर देख रहे हैं कि यह एक अर्धचालक को प्रदर्शित करता है जहाँ पर ऊर्जा की आवश्यकता बहुत कम है। ठीक है, अब आगे हम क्या देखेंगे कि चालन बैंड और वर्जित अंतराल संयोजक बैंड में यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं कि ये जो ऊर्जा का स्तर है, तो जैसे ही हम यहाँ पर ऊर्जा देने लगते हैं तो जो इलेक्ट्रॉन यहाँ पर नहीं है, यहाँ से जो है कुछ इलेक्ट्रॉन जो है कूद कर ऊपर चले जाते हैं और वह चालन में सहयोग करने लगते हैं। ऐसा हर पदार्थ के, हर प्रकार के पदार्थों में संभव है। अब आगे हम देखेंगे कि ये एन टाइप और पी टाइप जो है, ये जो पदार्थ हैं इसमें क्या होता है। एन टाइप पदार्थों में हम क्या कर रहे हैं, वहाँ पर जो है इलेक्ट्रॉनों की संख्या अधिक है, क्योंकि हम लोगों ने पंच संयोजक यानी कि नाइट्रोजन फैमिली के पदार्थों को की अशुद्धि जो है एक विशुद्ध अर्धचालक युक्ति में मिला दी है। ऐसी स्थिति में इलेक्ट्रॉनों की संख्या हो जाती है अधिक और यहाँ पर मुख्य रूप से चालन में सहयोग करने वाला पदार्थ इलेक्ट्रॉन हो जाता है और यह जो हमको चालन बैंड में दिखाई देने लगता है। इसके विपरीत पी टाइप में जो है हम क्या करते हैं, पी टाइप में जो है हम बोरॉन परिवार का यानी कि त्रिसंयोजी परमाणुओं की अशुद्धि मिलाते हैं और ऐसी स्थिति में होलों की संख्या अधिक हो जाती है और वह चालन बैंड में इलेक्ट्रॉनों के प्रवाह में सहयोग करने लगता है। तो यहाँ पर क्या हुआ कि होल जो है बढ़ गए और वहाँ के इलेक्ट्रॉन ऊपर दिखाई देने लग गए। इसके आगे जो है हम अगले वीडियो में कुछ और प्रश्न देखेंगे जो आपकी पूर्व परीक्षाओं में पूछे गए हैं और उसके उसको जो है इन्हीं मतलब इन्हीं निष्कर्षों के माध्यम से समझा जा सकेगा। तो हम मिलेंगे अगले वीडियो में और तब तक के लिए धन्यवाद।